हेलो फ्रेंड्स, मैं सीए मोहित पनेटा आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Tax Gupshup में। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि GSTR 10 में जो बदलाव करे गए हैं with respect to late fee. हाँ, Late Fees GSTR 10 की नहीं, late fee with respect to GSTR 1, GSTR 3B, उन सब की Late Fees का इम्पैक्ट जो है GSTR 10 में किस तरीके से डाला जाएगा उसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। इसके लिए मैं आपके साथ शेयर करता हूं जिसके तहत हम आज की डिस्कशन कर रहे हैं। तो एक प्रेस रिली, रिलीज नोट के थ्रू जो है हम इसके डिस्कशन करेंगे कि किस तरीके से जो है GSTR 10 में बदलाव करे जा रहे हैं। GSTR 10 में बदलाव करने से पहले इसकी नीड को समझना बहुत जरूरी है कि क्या नीड है इस तरीके के इसके बदलाव के। अगर हम मान लेते हैं कि किसी टैक्स पेयर की अप्रैल मंथ की, अप्रैल 20 की, फिर उसके बाद मई, मई 20, जून 20, जुलाई 20, इसकी उसकी ना रिटर्न किसी वजह से जो है उसकी पेंडिंग रह गई, उसने रिटर्न फाइल करना या बंद कर दिया, ठीक है, इसकी Late Fees, Late Fees इकट्ठा हो जाएगी, इनकी Late Fees लगने लग जाएगी। तो इसकी Late Fees क्यूमुलेटिव होके Late Fees बढ़ी जा रही है, हर मंथ की जो है Late Fees लग रही है, ठीक है। एज द केस में भी जो भी है fifty rupees per day, twenty rupees per day, जो भी उसका बनता है उस हिसाब से उसकी Late Fees लग रही है। फर्दर क्या करा डिपार्टमेंट ने जो है due to non filing of return जो है उसका जो है GST नंबर कैंसिल कर दिया, उसका जो GST नंबर कैंसिल कर दिया। कैंसिल होने के बाद अब उसने उसको लगा कि यार ये GST, हमारी रिटर्न इतनी पेंडिंग पड़ी है, इसकी मैं Late Fees पे करूंगा, फिर इसकी रिवोकेशन करेंगे, फिर मतलब ये सारी चीजें करेंगे, इसके Late Fees भी पे करनी पड़ेगी। उसने कहा इसको जो है इस वाले नंबर को क्लोज करके नया नंबर ले लेते हैं। अब उसने उसके तहत फाइनल GSTR 10 जो है फाइनल रिटर्न जिसकी हम बात करते हैं, फाइनल रिटर्न, उसकी कैंसिलेशन ऑर्डर के 90 दिन के अंदर जो है GSTR 10 फाइल करनी होती है। तो उसने कहा इसको GSTR 10 फाइल करके इसको इसमें इसको इस मैटर को क्लोज करते हैं और नए शुरुआत से जो है नए GST नंबर से काम करना शुरू करेंगे। इसलिए अब जहां पे क्या है कि डिपार्टमेंट को Late Fees इतनी उसकी Late Fees जो है इतना रेवेन्यू लॉस हो रहा है डिपार्टमेंट का, अगर वो इस प्रोसेस में जाता है तो एसएससी इंस्टेड ऑफ वो रिवोक कराए उसको और उसी नंबर को कंटिन्यू करे, वो कैंसिल करके नया नंबर जो है वो लेने की सोच सकता है। तो ऐसे केस में क्या है, इस चीज को नजर न, मद्देनजर रखते हुए GSTR 10 में कुछ चेंजेस करे गए। अब हम देखते हैं क्या-क्या उसमें बदलाव है। GSTR 10 में API specification published for GSTR 10, change and correction in this release ASP, uh, GSP API, GSTR 10 GSP. As a part of GSTR 10 change, new API GSTR 10 late fee detail has been introduced. This API is used to get the detail of the late fee levied in GSTR 1, GSTR 3B, 4 और CMP 08.
जीएम GSTR, अभी हम सीएमपी जीरो एट और GSTR 4 की बात बाद में करेंगे। अभी यहाँ पे हम GSTR-1 और GSTR 3B, यहाँ पे इनकी जो Late Fees, क्योंकि जो अभी हमने, हमने केस डिस्कस किया, अभी जो हमने ऊपर केस डिस्कस किया था वहाँ पे अप्रैल मंथ की उसने ड्यू कर दी, उसकी रिटर्न अप्रैल मंथ की, मई मंथ की, जून मंथ की, जुलाई मंथ की, मान लेते हैं ये चल रहा था, उसके बाद उसका कैंसिलेशन आ गया, ठीक है, कैंसिलेशन ऑर्डर, अ, उसने डिपार्टमेंट ने उसको कैंसिल कर दिया। तो इतने लंबे टाइम की जो रेवेन्यू का लॉस होगा, GSTR one, अ, थ्री बी की भी Late Fees का लॉस होगा, साथ में वन की लेट, अ, GSTR-1 की Late Fees का भी लॉस होगा। वन के रिगार्डिंग भी हमने डिस्कशन करी थी कि वन की जो Late Fees थी उसके रिगार्डिंग भी नोटिस आए थे। तो लेवी तो होता ही है, दोनों की लेवी है, और साथ में अगर ये प्रोसेस से, प्रोसीजर से चलते हैं तो फिर डिपार्टमेंट को अदरवाइज लॉस होता। तो ऐसे केसेस में इसके रिगार्डिंग जो है GSTR 10 में ही उसको इनबिल्ड कर दिया जाएगा इसकी Late Fees को, late fee of GSTR 1 3B। ये तो हमें समझ आ रहा है कि जैसे ही वो GSTR 10 अपनी फाइल करेगा तो वहाँ पे वो GSTR-1 और 3B की जितनी Late Fees बन रही होगी वो मांग लेगा, अदरवाइज वो फाइल ही नहीं करने देगा उसको फाइनल रिटर्न। तो इस तरीके से तो एक बदलाव करे गए। अब बात आई GSTR 4 और CMP 08 की। कंपोजिशन डीलर के लिए को तो GSTR 10 फाइल ही नहीं करनी होती, कंपोजिशन के केस में GSTR 10 की रिक्वायरमेंट नहीं है। लेकिन यहाँ पे फिर क्यों डाला गया कि GSTR, अ, GSTR 1 और 3B के साथ GSTR 4 और CMP 08 ये दोनों क्यों डाले गए? क्योंकि ये केस भी हो सकता है कि प-, पर्सन जो है पहले क्वार्टर वन में, मान लेते हैं क्वार्टर वन में वो कंपोजिशन में था, ऐसा हो सकता है, क्वार्टर टू में उसने स्विच कर दिया रेगुलर में, क्वार्टर टू में वो रेगुलर टैक्स पेयर आ गया, as a regular tax payer आ गया। फिर उसके बाद उसने क्या करा, क्वार्टर थ्री में जाके उसने जो है ये अपनी, अ, जे, अ, कैंसिलेशन वगैरह, कैंसिलेशन ऑर्डर आ गया, जो हमने केस डिस्कस किया वही मान के चलते हैं। तो यहाँ पे अगर वो अपनी GSTR 10 फाइल कर रहा है तो यहाँ पे वो फर्स्ट क्वार्टर में अपना, फर्स्ट क्वार्टर में वो एज अ कंपोजिशन डीलर था, तो कंपोजिशन उसको ज-, अ, अब, अ, जो है अपना CMP 08 उसकी एप्लीकेबिलिटी आती है, सी, अ, अ, CMP 08 और GSTR 4 की एप्लीकेबिलिटी आएगी, ठीक है ना। अब वो ड्यूरिंग द ईयर, अ, अगर वो रहा है तो उसको GSTR 4 की भी एप्लीकेबिलिटी आ रही है, एनुअल, चाहे वो एनुअल है लेकिन वो, अ, क्वार्टर वन में था एज अ कंपोजिशन। तो ऐसे केसेस में इसलिए अगर ऐसे कन्वर्जन वाले केसेस होंगे तो उसकी Late Fees को भी कवर करने के लिए यहाँ पे GSTR 4 और CMP 08 इन दोनों को भी यहाँ पे डाल दिया गया। फर्दर कहते हैं this, this common API for GSTR 10 which we have implemented in version 1.1, नया वर्जन इसके लिए 1.1 जो है लाया गया। And other two API which have been added one new validation and related error code and error message are updated in the portal. तो कौन-कौन सी चीजों में बदलाव करे गए? एक तो GSTR 10 की प्रोसीडिंग फाइल, एपीआई एक्शन क्या है, प्रोसीड फाइल आएगा, description related to changes, added new validation और एरर कोड एरर मैसेज। तो नया वैलिडेशन इसके लिए तीन बेसिकली इसमें चेंजेस करे गए। GSTR 10 सेव रिकॉर्ड का एपीआई एक्शन क्या होगा, आरईटी सेव, तो एडेड इसका जो है रिलेटेड चेंजेस क्या करे गए, added new validation, error code और एरर मैसेज। और जो हमने अभी जो मेन डिस्कशन करी जो Late Fees के रिगार्डिंग, उसको भी इसमें इनबिल्ड करा जाएगा। GSTR 10 Late Fees, इसका, इसका क्या रहेगा, API action, late fee, LT fee, DTL। तो this API is to be get detail of the late fee levied in GSTR 1, 3B, CM, GSTR 4 और CMP 08। तो ये जो है फर्दर चेंजेस जो है GSTR 1 में, सॉरी GSTR 10 में जो है डिपार्टमेंट इसको इनबिल्ड कर देगा, ताकि रेवेन्यू को इस तरीके का, इस तरीके के जो केस हों वहाँ पे जो है किसी तरीके का Late Fees का जो है लॉस ना हो। उसकी Late Fees को फाइल करने के बाद ही GSTR फाइल हो जाएगी और फाइनल, क्योंकि ये फाइनल रिटर्न है तो फाइनल रिटर्न जो है फाइल करनी है तो कैंसिलेशन के 90 दिन के बाद, 90 दिन के अंदर, तो वहाँ पे जो है इसकी एप्लीकेबिलिटी, इसको लाने की ज़रूरत जो है काफ़ी ज़्यादा थी। तो इस तरीके से जो है वर्जन 1.1 में जो है इसको इस तरीके से चेंज, चेंज जो है इंट्रोड्यूस किए जाएंगे। इसी के आज की इसी डिस्कशन के साथ इस वीडियो को क्लोज करते हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। टिल देन बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।
होप आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी, तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। रेगुलर अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल को Subscribe करें। Notification बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जैसे ही नया अपडेट डालें आपको वो इमीडिएटली मिल जाए। Thanks for watching.